अबसकार दोस्तो आज किस वीडियो में आप सबीका स्वागत है तो दोस्तो आज किस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं भी admission forum है वो आप बर सकते हो इसके बाद में आपको जो fees है वो भी बताने वाला हूँ तो दोस्तों जो आपको fees पे करने पड़ेगे आपके जैसे एक subject के लिए अगर आप करते हो अगर आप general category से हो या other category से हो तो आपको 700 रुपए पे करने पड़ेंगे अगर आप जैसे दो subject के लिए अपलाई करते हो तो वहाँ पर आपको 900 रुपए पे करने पड़ेंगे अगर आप तीन subject के लिए अपलाई करते हो तो वहाँ पर आपको 700 रुपए पे करने पड़ेंगा अगर आप 3 सब्जेट के लिए अपलाई करते हो तो वहाँ पर आपको 900 रुपए पे करने पड़ेंगे तो दोस्तो इसी के बाद जैसे आपके 25 नौंबर को आपके एडिमिशन फोरम कंप्लेट हो जाते हैं उसी के बाद दोस्तो आपके इंटरेंस एक्जाम होने वाले हैं जैसे बात करें लाश्ट एयर की तो लाश्ट एयर आपके जो इंटरेंस एक्जाम थे वो नहीं हो पाये थे क्योंकि COVID-19 चल रहा था उसकी वज़े से आपकी मेरिट के साफ़ाई आपको एक तरह से एडिमिश जाएंगे जैसे आप जैसे आप मालीजिए आप BA के स्टुडेंट है जैसे साइंस के स्टुडेंट है कोमर्स के स्टुडेंट है तो आपने जैसे आप मालीजिए साइंस के स्टुडेंट है आपके पास जैसे मतलब कि एक तरह से मालीजिए फिक्जिक्स थी बोठनी थी ज बताना चाहूंगा कि अपकी बार जो आपका admission process रहने वाला है वो आपका एक ही महीने के अंदर करवा लिया जाएगा आपकी बार आपको ज्यादा time बिल्कुल भी नहीं देने वाले हैं और आप जितना जल्दी हो सके उतनी ज्यादा रिप्रेशन कर लेना जिससे कि आपको ब मैं आपको पूरा detail by detail बता दूँगा कि आपको जो आपना इंट्रेंस फोरम है यानि जो एडविशन फोरम है वो आप कैसे बर सकते हो पूरा detail by detail बता दूँगा साथ में कौन-कौन से documents आपके लगने वाले हैं सब कुछ उस वीडियो में मैं आपको बता दूँगा तो इस इनफोरमेशन राष्ता नियुरिशिटी से रिलेटेड मैं इस चैनल पर upload करता रहता हूं वीडियो तो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक करके जरूर जाना तो बस आज के लिए इतना ही तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक क